आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आपका मोबाइल खो जाता है तो आपको सरकार खोज करके देगी अब से। तो आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको एक पोर्टल लॉन्च किया है सरकार, जो कि Sarathi dot G O V dot in करके है और इसका ऐप भी है और साथ ही साथ एस एम एस के माध्यम से भी ये चीज़ें कर पाएंगे। तो ये आप किस तरह से कर पाएंगे उसके बारे में बात करने वाले हैं। साथ ही साथ आप उसी पोर्टल के माध्यम से आपके आधार कार्ड से कितने सिम अभी तक निकले हैं और कितने सिम एक्टिव है आप उसे चेक कर सकते हैं। और चेक करने के साथ ही साथ आप इन फ्रॉड से भी बच सकते हैं। जैसे देखते होंगे जितने भी साइबर क्राइम होते हैं वो अन्य दूसरे के नंबर पर रजिस्टर्ड होते हैं और जो क्राइम करते हैं उसके नंबर पे वो सिम रजिस्टर्ड होता ही नहीं है, जिसके कारण वो असली गुनहगार जो क्राइम करते हैं वो पकड़ा ही नहीं पाता है। तो आपको चेक करना होगा कि आपके आधार कार्ड से अभी तक कितने सिम निकले हैं और कितने एक्टिव है। अगर आप जो सिम अभी चला रहे हैं उसी सिम को रखना है तो आप उसे एक्टिव रहने दीजिए और अन्य कोई नंबर आपके सिम कार्ड से चल रहा है तो उसे आप डीएक्टिव भी कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं पोर्टल पे और देखते हैं कि ये सब क्या है और किस तरह से आप चीजें कर पाएंगे। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपका मोबाइल खो जाता है तो आप उसे ब्लॉक कर सकते हैं उस वेबसाइट के माध्यम से। जैसे ही सरकार अगर आपको उसे ढूंढ करके पुलिस आपको देती है तो उसे आप फिर से अनब्लॉक भी कर सकते हैं। तो ये सब क्या प्रोसेस है और कौन से वेबसाइट है और कौन से ऐप के माध्यम से कर सकते हैं और मैसेज करना है तो कौन से नंबर पे करना है। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पे और देखते हैं सारा कुछ डिटेल कि किस तरह से ये सब चीजें आप कर पाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये गूगल है और गूगल पे आपको सर्च करना है sanchar saathi, ठीक है, sanchar saathi, ठीक है, sanchar saathi जैसे आप सर्च करेंगे तो आपके सामने ये पोर्टल नजर आ जाएंगे। आप यहाँ पे क्लिक करेंगे sanchar sathi dot G O V dot in पे, इस वेबसाइट पे आपको आना है। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में हमने दे रखा है, आप वहाँ पे जाइए और चेक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ सकते हैं। और जैसे आप आते हैं यहाँ पे देख सकते हैं sanchar saathi का कुछ इस तरह से पोर्टल दिखाई देते हैं आपके सामने। तो यहाँ पे दो चीज़ें यहाँ पे काम होने वाला है। तो जो पहली चीज़ है कि आप अपने मोबाइल को जो भी अगर चोरी हो गया है तो आप उसे फाइन कर सकते हैं, उसके लिए रजिस्टर्ड कर सकते हैं। और रजिस्टर्ड करने के बाद इससे देख सकते हैं यहाँ पे sanchar saathi आपका मोबाइल डिवाइस जो लॉस्ट हो चुका है यानी खो चुका है, आप उसे रजिस्टर्ड कर सकते हैं। करने के बाद जैसे वो ट्रैक होता है उसके बारे में सब कुछ आप एक्टिविटी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसे यहाँ पे एक्सेस बटन के एक्सेस नाउ पे हम क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन हमारे सामने आ जाता है। तो एक बार में काम नहीं करता कर रहा है तो आप दूसरा बार क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे लॉस्ट और मोबाइल, तो मोबाइल लॉस्ट हो चुका है। सबसे पहले आप इसे ब्लॉक स्टोलन लॉस्ट मोबाइल, तो आप जो भी मोबाइल खो चुका है आप उसे सबसे पहले ब्लॉक कीजिए। और जैसे ही ब्लॉक करेंगे और ब्लॉक करने के बाद ये जो भी आपका मोबाइल है वो ट्रैक होना भी स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही आपका मोबाइल ट्रैक कर लिया जाएगा तो आपके घर तक पहुंचा दिया जाएगा। और जैसे आपको मिलता है उसके बाद आप अनब्लॉक भी कर सकते हैं, या फिर अपने से आप खोज लेते हैं अगर मोबाइल को तो आप यहाँ से अनब्लॉक भी कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे इस ऑप्शन पे देख सकते हैं, यहाँ पे चेक रिक्वेस्ट स्टेटस, जो भी आपने रिक्वेस्ट किया है उसके लिए यहाँ पे स्टेटस भी चेक कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जो तीन चीज़ें आप यहाँ पे काम कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं, सबसे पहले है यहाँ पे ब्लॉक लॉस्ट मोबाइल, यहाँ पे जो भी आप ब्लॉक करना चाहें तो आप यहाँ पे ब्लॉक कर सकते हैं। साथ ही साथ रजिस्टर्ड भी हो चुका, रजिस्टर्ड भी हो, हो जाएगा साथ ही साथ में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, अगर आप हिंदी में चाहें तो हिंदी में भी कर सकते हैं, अगर इंग्लिश में चाहें तो इंग्लिश में भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर यहाँ पे request for blocking lost stolen mobiles, जो भी आपका मोबाइल खो चुका है आप उसके लिए यहाँ पे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ ब्लॉक भी कर सकते हैं। तो सबसे देख सकते हैं यहाँ पे कुछ बेसिक फॉर्म है, अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो आने वाले वीडियो में पूरा डिटेल हम बताने वाले हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें आप आपको यहाँ पे फिल करना है और आप किस तरह से आप इसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा ब्लॉक का। और अगर आप यहाँ पे अनब्लॉक पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे अनब्लॉक पे क्लिक करते हैं इस ऑप्शन पे, तो यहाँ पे अनब्लॉक भी कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल मिल चुका है, जो भी खो गया था मोबाइल, वो मोबाइल आपको मिल चुका है, तो आप यहाँ से अनब्लॉक भी कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरह से इसका भी फॉर्म है, ज़्यादा लंबा फॉर्म ये भी नहीं है। तो इन्फॉर्मेशन के लिए आने वाले जो भी नेक्स्ट वीडियो होंगे उसके बारे में हम डिटेल बात करेंगे, किस तरह से आप ब्लॉक कर सकते हैं, किस तरह से आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं अपने मोबाइल के लिए जो भी आपका मोबाइल खो चुका है। अब बात करने वाले हैं कि अगर आपके नाम से कितने सिम चल रहे हैं, अगर उसके बारे में जानकारी आप प्राप्त करना चाहते हैं तो देख, देख सकते हैं यहाँ पे भी हमारे सामने एक ऑप्शन अवेलेबल है और आसानी से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे लॉस्ट और मोबाइल का ऑप्शन यहाँ पे है, तो यहाँ पे चलते रहते हैं वो ऑप्शन। देखिए यहाँ पे now mobile connection in your name, यानी आपके नाम से कितने सिम है आप चेक कर पाएंगे आसानी से। तो यहाँ पे एक्सेस नाउ पे यहाँ पे क्लिक करते हैं। जैसे हम यहाँ पे एक्सेस नाउ पे क्लिक करते हैं तो फिर आगे हम आ जाते हैं इस पोर्टल पे। देखिए यहाँ पे आपको ten digit mobile number fill करना है। सबसे पहले आपको जो, जो भी मोबाइल नंबर आपके पास है उस मोबाइल नंबर को फिल करना है। और इसके बाद यहाँ पे कैप्चा आपको मिल जाता है और कैप्चा फिल करने के बाद यहाँ पे ओटीपी करके लॉगिन कर लेना है। तो हम यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल करते हैं।
देख सकते हैं ओटीपी भी रिसीव हो चुका है और ओटीपी रिसीव होने के बाद यहाँ पे आपको फिल कर लेना है। कुछ इस तरह से ओटीपी भी आता है, तो ओटीपी यहाँ पे आपको फिल करना है, ठीक है। तो चलिए फटाफट ओटीपी भी फिल करते हैं और इसके बाद हम लॉगिन करते हैं। लॉगिन करने के बाद जो भी प्रोसेस है आपको बताने वाले हैं कि इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे लॉगिन कर लिए हैं। लॉगिन करने के बाद हमारे सामने देखना होगा हमारे जो भी आधार कार्ड से अभी एक दो तीन चार पाँच छः छः नंबर एक्टिव है और मुझे पता ही नहीं है। मुझे मात्र दो नंबर पता है जो कि हम अभी वर्तमान समय में चला रहे हैं, लेकिन हमारे नाम से देख सकते हैं छः नंबर एक्टिव है और ये नंबर हम नहीं जानते हैं कि किसके किसके पास है। तो इसे हम पहले ट्राई करेंगे, कॉल लगाएंगे, देखते हैं कहाँ लगता है और कौन उठाता है। और इसके बाद हम इसे चाहें तो इसे हम यहाँ पे देख सकते हैं नॉट रिक्वेस्टेड पे क्लिक करेंगे तो ये हमारा ये हो जाएगा। तो ये मुझे नॉट रिक्वायर्ड, मुझे ज़रूरत नहीं है, रिक्वायर्ड है तो यहाँ पे रिक्वायर्ड पे फिर क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे तो ये हमें रिक्वायर्ड हो जाएगा, ठीक है। नॉट माई नंबर कर सकते हैं, आपका नंबर ये नहीं है, आप सबमिट कर देंगे कुछ दिनों के बाद ये नंबर ऑटोमेटिक बंद कर दिया जाएगा सरकार के द्वारा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही अच्छी चीज़ है ये, हमें नहीं पता था अभी तक, मुझे भी नहीं पता था कि हमारे आधार कार्ड से छः छः सिम कार्ड चल रहे हैं। लेकिन अब मुझे इसे बंद करना होगा, चार सिम हमें बंद करना है और बाकी बात जो जो दो सिम है वो मुझे एक्टिव रखना है और मुझे उसे चालू रखना है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले इन नंबरों पे हम कॉल लगाते हैं और कॉल लगाने के बाद चेक करते हैं और इसके बाद देखते हैं कि नंबर कहाँ लगता है, क्या नंबर चालू है या नहीं है या फिर क्या है, ठीक है। इसके बाद हम इसे बंद करेंगे। और आपको भी चेक करना है कि कहीं आपके नंबर से भी कहीं तो फ्रॉड नहीं हो रहा है, तो इससे बचने के लिए आप इसे भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कि आप किस तरह से जो भी आपका मोबाइल खो जाता है तो उसके लिए आप किस तरह से आवेदन कर सकते हैं इसमें, और जो भी आप ब्लॉक करने का प्रक्रिया वो किस तरह से आप ब्लॉक कर सकते हैं। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में।